आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Bhabha atomic research centre BARC की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है BARC में, ये आपकी जीरो थ्री स्लैश दो हज़ार तेईस है, जिसके लिए आप 24 अप्रैल 2023 से अप्लाई कर सकते हैं 22 मई 2023 तक। इसमें फ्रेंड जो पोस्ट है वो आपके technical officer, scientific assistant, technician B और आपकी stipendiary training category one and category two के लिए आपकी यहाँ पर पोस्ट रहेगी। आप इनके लिए फ्रेंड्स अप्लाई कर सकते हैं। आप चाहें तो मल्टीपल पोस्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। आपको अलग-अलग फॉर्म को अप्लाई करना होगा। कैसे अप्लाई करना है इसके बारे में हम बात करेंगे। इसकी एलिजिबिलिटी कंडीशंस का फ्रेंड्स मैंने पहले ही वीडियो बना रखा है, जिसमें एलिजिबिलिटी कंडीशंस के बारे में हमने पहले ही बात की हुई है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल ऑनलाइन पोर्टल है जहाँ से आप इसमें ऑनलाइन आवेदन करते हैं। आपको फ्रेंड्स सबसे पहले ओटीआर रजिस्ट्रेशन करना है। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इमेज अपलोड करनी है। इसके बाद सेकेंडरी रजिस्ट्रेशन करना है, एप्लीकेशन फ़ीस पे करनी है और लास्ट में आपका जो प्रिंट है वो आप निकाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको राइट हैंड साइड में एक ऑप्शन मिलता है one time registration means OTR का, और आपको ऑप्शन मिलता है लॉगिन का। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको यहाँ पर वन टाइम रजिस्ट्रेशन करना है, तो आप यहाँ पर दिए गए इस ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको यहाँ पर आपकी मैट्रिकुलेशन मार्कशीट के अकॉर्डिंग आपको फ्रेंड्स यहाँ पर नाम एंटर करना है, तो आप नाम यहाँ पर एंटर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको देना है आपका फर्स्ट नेम, इसके बाद आपको देना है मिडिल नेम और आपका यहाँ पर सर नेम, ये आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपका जो फादर नेम है ये आपको देना है, आपका जो मदर नेम है ये आपको यहाँ पर देना है और इसके बाद आपको यहाँ पर आपकी जो डीओबी है मीन्स डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेशनलिटी सेलेक्ट कीजिए, जेंडर आपका क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है, मैरिटल स्टेटस क्या है वो आपको सेलेक्ट करना है, कैटेगरी कौन सी है, जनरल, एससी, एसटी, ओबीसी वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स देखिए आप जब कैटेगरी सेलेक्ट करते हैं, चाहे जनरल आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे कोई ऑप्शन नहीं मिलेगा, ओबीसी सेलेक्ट करेंगे तो आपको यहाँ पर कास्ट का नाम देना है। इसके अलावा आप एससी एसटी सेलेक्ट करते हैं तो भी आपको यहाँ पर अपनी कास्ट का नाम देना है। कास्ट का नाम क्या है तो ये आपके जो कास्ट सर्टिफिकेट है उस पर आपको मिलता है। सेंट्रल गवर्नमेंट का कास्ट सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, उस पर फ्रेंड्स आपको कास्ट का जो नाम है वो आपको मिल जाएगा, कास्ट सर्टिफिकेट नंबर मिल जाएगा, डेट ऑफ इशू क्या है आपके उस कास्ट सर्टिफिकेट की वो आपको यहाँ पर प्रोवाइड करनी है। इसके बाद सीरियल नंबर क्या है एज पर सेंट्रल लिस्ट वो आपको यहाँ पर देना होगा। अगर आपको फ्रेंड्स सीरियल नंबर नहीं पता है सेंट्रल लिस्ट के अकॉर्डिंग तो आपके कास्ट सर्टिफिकेट पर यह मेंशन होती है। अगर उस पर यह नहीं है तो आप गूगल पर जा सकते हैं, आपकी कास्ट का जो फ्रेंड्स सेंट्रल लिस्ट में जो नंबर है वो आप यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। तो आपको गूगल पर सेंट्रल लिस्ट सेलेक्ट करनी है, जैसे एससी कैटेगरी है, ओबीसी कैटेगरी है तो ओबीसी कैटेगरी सेंट्रल लिस्ट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर रिलीजन सेलेक्ट करना है, स्टेट ऑफ डोमिसाइल आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। नीचे है आपका एड्रेस सेक्शन, ये है परमानेंट, तो आपका जो भी परमानेंट एड्रेस है जहाँ के आपके डॉक्यूमेंट्स हैं वो आप यहाँ पर मेंशन करेंगे। आपका सिटी या फ्रेंड्स आपका विलेज क्या है, आपका डिस्ट्रिक्ट क्या है, आपका स्टेट कौन सा है, आपका पिन कोड क्या है, ये आपको मेंशन करना है। अगर आपका कम्युनिकेशन और आपका परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप सेमस पर क्लिक कीजिए, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री कर सकते हैं। आपका मोबाइल नंबर और आपकी जो मेल आईडी है ये आपको यहाँ पर एंटर करनी है।
यहाँ पर फ्रेंड्स आपको आधार कार्ड नंबर देना है और आपका जो आधार कार्ड नंबर है वो आपको कंफर्म करना है। इसके बाद लॉगिन आईडी आपको क्रिएट करनी होगी, तो लॉगिन आईडी फ्रेंड्स आप यहाँ पर एंटर करेंगे। आप कोई भी लॉगिन आईडी यहाँ पर बना सकते हैं और उसके बाद चेक करेंगे तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है एक नंबर आपका उसमें होना ज़रूरी है। तो जैसे मान लीजिए फ्रेंड्स मैं यहाँ पर इस तरह से एक लॉगिन आईडी क्रिएट करता हूँ और चेक करता हूँ तो फ्रेंड्स ये लॉगिन आईडी अवेलेबल है। अगर आपको ये अवेलेबल शो करती है तो आप यहाँ पर इसे दोबारा से कन्फर्म कर सकते हैं। कंफर्म करने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर बनाना है पासवर्ड। अब पासवर्ड फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आठ कैरेक्टर का होना चाहिए, तो आप अल्फा न्यूमेरिकल पासवर्ड यहाँ पर बना सकते हैं जिसमें अल्फ़ाबेट भी हो और न्यूमेरिकल वैल्यू भी हो। इसके बाद फ्रेंड्स आप इस कैप्चा कोड जो आपको दिया गया है ये आपको फिल करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर सबमिट करना है। तो इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको पासवर्ड से रिलेटेड भी आपको यहाँ पर गाइडलाइन दी गई है, जैसे आपको यहाँ पर अल्फ़ाबेट और न्यूमेरिकल वैल्यू आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। तो ये फ्रेंड्स पासवर्ड आपको बनाना है और उसके बाद आपको ओटीआर प्रीव्यू चेक कर लेना है। इसके बाद फ्रेंड्स जब अपना ओटीआर आपका कंप्लीट हो जाएगा, क्लिक here login पर आप क्लिक करेंगे। आपने फ्रेंड्स जो भी आपने लॉगिन आईडी बनाई है, इसके बाद फ्रेंड्स आपने जो पासवर्ड बनाया होगा वो पासवर्ड आप देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स इस कैप्चा कोड को फिल करने के बाद आप लॉगिन कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपके पास से देखिए एक एसएमएस या ईमेल आएगा ओटीपी का, तो वो ओटीपी आपको यहाँ पर डालनी है और ओटीपी डालने के बाद आप उस ओटीपी को वेरीफाई कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करने हैं, दो ही ऑप्शन है, यहाँ अपलोड करनी है और सिग्नेचर आपको अपलोड करना है। 20 से 50 के बी जेपीजी फॉर्मेट में फोटोग्राफ का और 10 से 20 के बी साइज सिग्नेचर का आपका होना चाहिए। फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर अपलोड करने के बाद फ्रेंड्स आप इसे डिक्लेयर करेंगे, कैप्चा कोड को फिल करेंगे और यहाँ से नेक्स्ट कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका फ्रेंड जो पोस्ट डिटेल है वो सेक्शन ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलते हैं अप्लाई के, तो आपको यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई करना चाहते हैं आपको यहाँ पर देखिए मल्टीपल ऑप्शंस यहाँ पर मिल जाते हैं। आपके अकॉर्डिंग आप जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल हैं, अप्लाई करना चाहते हैं, दिए गए अप्लाई वाले सेक्शन पर आप क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले ट्रेड सर्टिफिकेट सेलेक्ट करना है। अब एनटीसी ITI दो साल का है, एनएसी है आपके पास दो साल का, ITI है और एनएसी है एक एक साल का, और आपके पास ITI है या फिर एक साल का एक्सपीरियंस है वो आप सेलेक्ट कर लेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप पीएच कैंडिडेट हैं तो आप यहाँ पर यस कर सकते हैं और यहाँ पर देखिए आप एलिजिबल नहीं है तो आपको यहाँ पर नो करना ही होगा। तो आप किस किस पोस्ट के लिए पीएच कैटेगरी एप्लीकेबल है वो आप जो है नोटिफिकेशन में चेक कर सकते हैं। प्रेजेंटली एम्प्लॉयड है तो यस कर सकते हैं। Type of organisation, name of the organisation ये आप यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे अपनी जानकारी, नहीं है तो आप सिंपली नो कर सकते हैं। इसके बाद है क्वालिफिकेशन।
क्वालिफिकेशन में एसएससी में देखिए साइंस एंड मैथ आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद ITI में Fitter सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आप चाहें तो अपने स्कूल का, कॉलेज का या बोर्ड का जो नाम आप देना चाहें वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। मैक्सिमम मार्क्स आपको देने हैं। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मार्क्स ऑब्टेन देने हैं, परसेंटेज आपकी आ जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर month and year of passing आपको देना होगा, मतलब आपने इसको कब पास किया है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। ये सेलेक्ट करने के बाद ITI में भी फ्रेंड्स आपको सेम आपको देखिए बोर्ड का नाम या आपके यूनिवर्सिटी का नाम या आपके कॉलेज का नाम आपको देना है। यहाँ पर आपके ऑप्टेन्स नंबर आपको यहाँ पर प्रोवाइड करने हैं। ड्यूरेशन ऑफ Course आपको दो सेलेक्ट करनी है और उसके बाद फ्रेंड्स आपका जो ये कंप्लीट होने वाला डेट है वो आपको यहाँ पर एंटर करना होगा।
इसके अलावा कोई अदर क्वालिफिकेशन है आप उसकी जानकारी यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं, नहीं तो आप इन्हें ब्लैंक छोड़ेंगे। सेंटर ऑफ एग्जाम आपको सेलेक्ट करना है तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको सेंटर्स की लिस्ट मिल जाती है आपके अकॉर्डिंग, जो भी सेंटर्स आप यहाँ पर लेना चाहते हैं वो सेंटर्स आप यहाँ पर ले सकते हैं। तो सेंटर्स आपको आपके अकॉर्डिंग यहाँ पर फ्रेंड्स सेलेक्ट करने होंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स एक बार जब आप सेंटर्स आपके अकॉर्डिंग जब सेलेक्ट कर लेते हैं, इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इसका जो है प्रीव्यू चेक कर लेना है। तो फ्रेंड्स प्रीव्यू चेक करने के बाद अगर आपको लगता है कोई गलती है तो एडिट या बैक आप जाके सही कर सकते हैं, या फ्रेंड्स आप इसे डायरेक्टली डिक्लेयर करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स इस कैप्चा कोड को यहाँ पर फिल करेंगे और इसके बाद फ्रेंड्स आप यहाँ पर इसे फाइनल सबमिशन कर देंगे। फाइनल सबमिशन करने के बाद फ्रेंड्स आपको देखिए यहाँ पर देखिए आपसे कहा गया है एडवर्टाइजमेंट नंबर आपका ये रहा, रजिस्ट्रेशन नंबर आपका ये रहा, पोस्ट कोड आपको यहाँ पर मिल जाता है और इसके बाद फ्रेंड्स आपको क्लिक टू होम वाला ऑप्शन मिलता है, आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो लास्ट स्टेप है वो है फ्रेंड्स आपके यहाँ पर देखिए प्रिंट का। तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे आपके एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट लेने के लिए। तो फ्रेंड्स आप दोबारा से यहाँ पर लॉगिन करेंगे और दोबारा से लॉगिन करने के बाद आपको देखिए प्रिंट का ऑप्शन मिल जाएगा और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर होम का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आप चाहें आप दूसरी पोस्ट के लिए अप्लाई करना तो आप दोबारा से दिए गए अप्लाई वाले सेक्शन पर क्लिक कर सकते हैं और अप्लाई कर सकते हैं। तो ये जो प्रोसेस है वो आपकी कंप्लीट हो जाती है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स अगर आपका पेमेंट लगता है तो उस कंडीशन में आप ऑनलाइन मोड में अपना पेमेंट कंफर्म कर सकते हैं, पे कर सकते हैं। तो मैंने जो आपको अपडेट दी है ये फ्रेंड्स आपको यहाँ पर मिल जाएगी।